मुक्ति के मार्ग, Gyaanyog, Gyaan Ka Marg. मुंडकोपनिषद के अनुसार ब्रह्मवेद ब्रह्मैव भवति, अर्थात ब्रह्म का ज्ञाता ब्रह्म ही बन जाता है। एक बार कोई जिज्ञासु किसी गुरु के पास गया और कहने लगा, महात्मन, मैं आपसे उपदेश ग्रहण करना चाहता हूँ। गुरु ने उसे अपने साथ पास के समुद्र पर चलने के लिए कहा। जब वे वहां पहुंच गए तो गुरु ने उसे पकड़कर उसका सिर पानी में डुबो दिया। पहले तो जिज्ञासु शांत बना रहा, क्योंकि उसे पूरा विश्वास था कि गुरु केवल उसकी परीक्षा ले रहे हैं और शीघ्र ही उसे अपना सिर पानी से बाहर निकालने की अनुमति मिल जाएगी। कुछ समय तक पानी में डूबे रहने के पश्चात जब उसका दम घुटने लगा तो वह घबरा गया तथा गुरु की पकड़ से छूटने के लिए संघर्ष करने लगा। यह संघर्ष तब समाप्त हुआ जब जिज्ञासु बस डूबने ही वाला था, लेकिन तभी गुरु ने अपनी पकड़ ढीली कर दी। हांफते हुए उसने कहा, क्या आपका दिमाग खराब हो गया है? आपने तो मुझे लगभग डुबो ही दिया था। गुरु ने उसकी ओर शांत भाव से देखते हुए कहा, जब तुम्हारे मन में ज्ञान प्राप्ति की इच्छा पानी से बाहर निकलने और सांस लेने के लिए छटपटाहट जितनी तीव्र हो, तब तुम मेरे पास आना, तब मैं तुम्हें उपदेश दूंगा। सच्चे ज्ञान की तड़प, उसकी प्राप्ति के लिए यत्न करना और अंत में उसे अपने अंतर में ही पा लेना Gyaanyog कहलाता है। Gyaanyog निर्गुण निराकार ब्रह्म को जानने का सीधा मार्ग है। Gyaanyog में ज्ञान से अभिप्राय पुस्तकीय या बौद्धिक ज्ञान से नहीं और ना ही इसका अर्थ तथ्यों की जानकारी से है। इसका तात्पर्य मनुष्य की अंतर्दृष्टि से है, जिसमें उसे अपने वास्तविक स्वरूप के बारे में पूर्ण विश्वास होता है। वह इस सत्य के प्रति पूरी तरह जागृत होता है कि वह शरीर नहीं बल्कि आत्मा है। तैत्तिरीय आरण्यक में मनुष्य और आत्मा के संबंध को एक मनोरंजक पहेली के माध्यम से दर्शाया गया है। अंधे व्यक्ति ने एक हीरा देखा, बिना हाथों वाले ने इसे उठा लिया, बिना गर्दन वाले ने इसे पहन लिया और गूंगा व्यक्ति इसकी प्रशंसा करने लगा। इस उक्ति का क्या अर्थ निकाला जाए? आरण्यक में उस आत्मा की ओर संकेत है जो मानव शरीर के अंदर निवास करती है और शरीर को जीवन देती है। उस आत्मा की कोई स्थूल आंखें, हाथ, गर्दन या आवाज नहीं है।
फिर भी यही वह जीवन शक्ति है जो मनुष्य को कार्य करने तथा अपने सभी कार्यों का साक्षी बनने के योग्य बनाती है। शंकराचार्य के अनुसार अज्ञानता के कारण आत्मा स्वयं को ब्रह्म से भिन्न समझती है और अपने आप को मन और इंद्रियों का अंग समझने लगती है। इस प्रकार वह जन्म मरण के चक्र में फंस जाती है। आत्मा की मन और इंद्रियों पर निर्भरता ही वास्तविक सत्य को धुंधला कर देती है। उपनिषदों में ऋषि याज्ञवल्क्य का कहना है, न दृष्टेर द्रष्टारम पश्येर न श्रुतेः श्रोतारम शृणुयान्न मतेर्मन्तारम मनवीथा न विज्ञातेर्विज्ञातारम विजानिया। एष त आत्मा सर्वांतरो अतो अन्यदारतम ततो होशस्तश्च चाक्रायण ऊपर राम। अर्थात तुम उसे नहीं देख सकते जो सबका दृष्टा है, तुम उसे नहीं सुन सकते जो सब कुछ सुनता है, तुम उसके बारे में सोच भी नहीं सकते जो सब कुछ सोचता है, तुम उसे नहीं जान सकते जो सर्वज्ञ है, जो हर प्रकार की समझ या बुद्धि से परे है, वह आत्मा सभी के अंतर में है। Gyaanyog के अनुसार सभी प्रकार के बंधन और कष्टों का मूल कारण इस सत्य की अज्ञानता ही है कि आत्मा और परमात्मा एक है। इस अज्ञानता को केवल ज्ञान से ही दूर किया जा सकता है। Gyaanyog का लक्ष्य साधक को इस योग्य बनाना है कि वह स्वयं खोज कर सके कि उसके अंदर की आत्मा वही सर्वव्यापी आत्मा है, अर्थात परमात्मा है। यहाँ खोज शब्द का प्रयोग किया गया है ताकि यह बताया जा सके कि परमात्मा उसी तरह सबके अंदर विद्यमान है जैसे चकमक पत्थर में अग्नि और दूध में मक्खन होता है। लेकिन यह खोज तभी की जा सकती है जब मनुष्य के माया के पर्दे उतर जाते हैं। केवल आध्यात्मिक साधना द्वारा ही साधक ये अनुभव कर सकता है कि उसकी आत्मा ब्रह्म है, यानी अयम आत्मा ब्रह्म, और वह स्वयं ब्रह्म है, यानी अहम ब्रह्मास्मि। यजुर्वेद के अनुसार यस्तु सर्वाणि भूतान्यात्मनेवानुपश्यति सर्वभूतेषु चात्मानं ततो न विचिकित्सति।
अर्थात जो यह अनुभव कर लेता है कि सभी जीवों का वास्तविक स्वरूप आत्मा है और आत्मा सब जीवों में है, उसके सभी संशय मिट जाते हैं। बृहदारण्यक उपनिषद के अनुसार अयमात्मा ब्रह्म, अर्थात मनुष्य की आत्मा वास्तव में महान आत्मा यानी परमात्मा है। इस सत्य का ज्ञान कि जीव परमात्मा से भिन्न नहीं है, आत्मज्ञान कहलाता है। इसे ब्रह्म ज्ञान भी कहते हैं। अद्वैत वेदांत में आत्मज्ञान और ब्रह्म ज्ञान दोनों को एक ही बताया गया है। यही ज्ञान जिज्ञासु को संसार के बंधनों से मुक्त करवाकर मोक्ष की ओर ले जाता है। ऋषि मुनियों ने उपनिषदों में इसी सत्य को प्रकट किया है। अमृत बिंदु उपनिषद के अनुसार, एक एव ही भूतात्मा भूते भूते व्यवस्थितः, एकधा बहुधा चैव दृश्यते जलचंद्रवत। अर्थात वह एक आत्मा सब में व्याप्त है, एक होते हुए भी अनेक दिखाई देती है, उस चंद्रमा की तरह जिसका प्रतिबिंब पानी में दिखाई देता है। श्वेताश्वतरोपनिषद के अनुसार एको देवः सर्वभूतेषु गूढ़ः सर्वव्यापी सर्वभूतांतरात्मा। अर्थात अद्वैत परमात्मा सभी में छिपा हुआ है, वह सब में व्याप्त है, सभी जीवों के अंतर में वास करने वाली परम आत्मा है। कठोपनिषद के अनुसार परांची खानी व्यत्रिंत स्वयं भूस्तस्मात् परांग पश्यति नान्तरात्मन्। कश्चिद्धीरः प्रत्यगात्मानम् एकशदावृतचक्षुः अमृतत्वमिच्छन्। अर्थात स्वयंभू परमात्मा ने इंद्रियों की वृत्ति ऐसी बनाई है कि वे बाहरमुखी हैं, इसीलिए मनुष्य बाहरी विषयों को देखता है, अपने अंतर में नहीं झांकता। संत महात्मा इस परिवर्तनशील जगत से इंद्रियों को मोड़ लेते हैं और अमरत्व की खोज के लिए अंतर में देखते हैं तथा अंतर में परमात्मा के दर्शन कर लेते हैं। उपनिषदों में दो प्रकार की विद्या यानी ज्ञान की चर्चा है। एक अपरा विद्या यानी लौकिक ज्ञान और दूसरी पराविद्या यानी पारलौकिक ज्ञान। अपरा विद्या वह ज्ञान है जो मनुष्य पुस्तकें पढ़कर या इंद्रियों के प्रत्यक्ष अनुभव द्वारा प्राप्त करता है। वेदों तथा वेदांगों का ज्ञान इसी के अंतर्गत आता है। ज्ञान योग पराविद्या है। पराविद्या वह है जिससे मनुष्य परमात्मा और अपने वास्तविक स्वरूप का साक्षात्कार करता है। ऐसा साधक आत्मा राम कहलाता है, यानी जो स्वयं में रमा हुआ है। लौकिक और पारलौकिक ज्ञान।
शौनक, जो एक महान गृहस्थ के रूप में प्रसिद्ध थे, एक बार महर्षि अंगिरस के पास गए और सम्मानपूर्वक अभिवादन करते हुए उनसे पूछने लगे, ऐसी कौन सी वस्तु है जिसको जानने के पश्चात कुछ भी जानना शेष नहीं रह जाता? अंगिरस ने उत्तर दिया, ब्रह्मज्ञानी बताते हैं कि ज्ञान दो प्रकार का है, एक पारलौकिक ज्ञान अर्थात पराविद्या और दूसरा लौकिक ज्ञान अर्थात अपराविद्या। लौकिक ज्ञान हमें ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, आचार संहिता, व्याकरण, व्युत्पत्ति विज्ञान, स्वर विज्ञान, छंद शास्त्र तथा ज्योतिष शास्त्र आदि से प्राप्त होता है। पारलौकिक ज्ञान द्वारा हम अविनाशी तथा असीम ब्रह्म की प्राप्ति कर सकते हैं। ऋषि सनत कुमार ने यही ज्ञान छांदोग्य उपनिषद में दिया है। सनत कुमार ब्रह्मा के चार मानस पुत्रों में से प्रमुख थे। शेष तीनों पुत्रों के नाम हैं सनंदन, सनक और सनातन। एक बार मुनि नारद सनत कुमार के पास गए और कहने लगे, आदरणीय गुरुदेव, मुझे ज्ञान दीजिए। सनत कुमार ने उनसे कहा, पहले मुझे ये बताएँ कि आपको क्या आता है, तब मैं ये देखूँगा कि आपको क्या सीखना बाकी है। नारद मुनि ने उत्तर दिया, ऋषिवर, मैं ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद आदि चारों वेदों का ज्ञाता हूँ। इसके अतिरिक्त इतिहास, पुराण, वेद, वेद विज्ञान अर्थात व्याकरण, श्राद्ध कर्म, गणित, तर्कशास्त्र, नीतिशास्त्र, राजनीति तथा अन्य कई विज्ञान में पारंगत हूँ। गुरुदेव, इन सबका ज्ञान होते हुए भी मुझे लगता है कि मैं केवल मौखिक ज्ञान ही रखता हूँ। मैं स्वयं को अर्थात आत्मा को नहीं जानता। मैंने आप जैसे महान ऋषि मुनियों से सुना है कि जो व्यक्ति आत्मा को जान जाता है उसके सब कष्टों का निवारण हो जाता है। मैं बहुत कष्ट में हूँ, कृपया मेरी सहायता कीजिए। सनत कुमार ने कहा, आपका ज्ञान केवल शाब्दिक है। केवल वह अनंत, असीम ब्रह्म ही शाश्वत सुख का स्रोत है और कहीं कोई सुख नहीं। इसलिए हर किसी को उस असीम को जानने का प्रयत्न करना चाहिए। नारद मुनि ने कहा, मान्यवर, मैं उस असीम को ही जानना चाहता हूँ। तब सनत कुमार ने उन्हें पराविद्या का ज्ञान प्रदान किया, जो उस अनंत असीम ब्रह्म को जानने तथा मोक्ष प्राप्ति का मार्ग है।
भक्ति योग के अनुयायी परमात्मा के किसी न किसी प्रकट रूप यानी सगुण ब्रह्म की उपासना करते हैं। इसकी तुलना में Gyaanyog कठिन है, क्योंकि इसमें निर्गुण ब्रह्म की खोज की जाती है, जो कि आसान नहीं है। Gyaanyog के मार्ग में कड़े बौद्धिक विश्लेषण तथा ध्यान साधना की आवश्यकता होती है। परमात्मा के साक्षात्कार के लिए नीर क्षीर विवेक बुद्धि के प्रयोग का मार्ग बुद्धि योग कहलाता है। भगवद् गीता के श्लोक दो दशमलव उनचास में इसे ईश्वर प्राप्ति के लिए अनिवार्य कहा गया है, क्योंकि बुद्धि योग Gyaanyog का ही भाग है, अतः इसका अलग से वर्णन नहीं किया गया। आध्यात्मिक साधक को हमेशा इस विचार पर दृढ़ रहना चाहिए, मेरा अस्तित्व ना शरीर, ना मन और ना ही इंद्रियाँ हैं, मैं तो केवल आत्मा हूँ। इस मार्ग में तीव्र बुद्धि, स्पष्ट विचार, अनासक्ति, वैराग्य, असीम धैर्य तथा मोक्ष प्राप्ति की तीव्र इच्छा का होना अति आवश्यक है। अतः इन गुणों में निपुण साधक को ही इसका अभ्यास करना चाहिए। इसीलिए प्रायः कहा जाता है कि बाकी लोगों को भक्ति मार्ग ही अपनाना चाहिए। Gyaanyog अद्वैत वेदांत में बताए गए यम नियमों का पालन करने का समर्थन करता है। आरंभ में साधक को साधन चतुष्टय के अभ्यास द्वारा मन को प्रशिक्षित करना चाहिए। यह साधना इस पुस्तक में मन को नियंत्रण में करना के अध्याय में बताई गई है। सबसे पहले Gyaanyog के साधक को विवेक विकसित करना चाहिए, अर्थात उसमें सत्य और असत्य में, नित्य और अनित्य में अंतर समझने की योग्यता होनी चाहिए। वास्तव में विवेक ही Gyaanyog की कुंजी है। विवेक से ही ये समझ में आता है कि समस्त दृश्यमान जगत असत्य है, शाश्वत सत्य केवल एक ही है और वह है ब्रह्म। विवेक का अर्थ स्पष्ट करने के लिए पुराणों में प्रायः हंस का दृष्टांत दिया जाता है। ऐसा माना जाता है कि जिस प्रकार हंस में दूध और पानी को अलग करने की योग्यता होती है, उसी प्रकार Gyaanyog के विद्यार्थी में नीर क्षीर विवेक बुद्धि द्वारा सत्य और असत्य में अंतर करने की योग्यता होनी चाहिए। दूसरा आवश्यक कदम है वैराग्य, यानी सांसारिक सुखों का त्याग और उनके प्रति अनासक्ति की भावना। इसमें कर्म योग का उच्च आदर्श अर्थात कर्म फल की इच्छा का त्याग भी शामिल है। इसके साथ-साथ साधक को षट संपत्ति अर्थात छह गुणों को भी ग्रहण करना चाहिए। इसके अंतर्गत अंतिम गुण है मुमुक्षुत्व अर्थात मोक्ष प्राप्ति की तीव्र अभिलाषा।
इन गुणों को विकसित कर लेने के पश्चात Gyaanyog के अभ्यासी को ध्यान साधना की तीन विधियाँ अपनानी चाहिए, श्रवण, मनन और निधि ध्यासन, जिसका वर्णन ध्यान साधना के अध्याय में किया गया है। श्रवण से अभिप्राय गुरु से आध्यात्मिक सत्य के विषय में सुनना तथा गुरु की शरण में रहकर धार्मिक ग्रंथों का पठन पाठन करना है। उदाहरण के लिए गुरु परमात्मा के विषय में इस सच्चाई के बारे में उपदेश देंगे। सत्य एक है, यद्यपि विद्वान पुरुष उसे कई नामों से पुकारते हैं। उस एक का योगी जन कई प्रकार से ध्यान करते हैं। उस एक के समान कोई दूसरा नहीं है। वही एक सभी ज्योतियों की ज्योति है। वह सब जीवों में वास करता है, साक्षी, सर्वज्ञाता, अद्वितीय है, जो सभी गुणों से न्यारा अथवा निर्गुण है। आत्मा के विषय में गुरु यह समझा सकते हैं, आत्मा आदि, अजन्मा, नित्य और स्थायी है। शरीर के नष्ट होने पर भी आत्मा का विनाश नहीं होता। इसी प्रकार आत्मा के विषय में वर्णन करते हुए गुरु आत्मा और ब्रह्म की एक रूपता दर्शाने के लिए वैदिक सूत्रों के ये महावाक्य समझा सकते हैं। चेतना ही ब्रह्म है, यानी प्रज्ञानम ब्रह्म। मैं ब्रह्म हूँ, यानी अहम ब्रह्मास्मि। तुम वही हो, यानी तत्त्वमसि। यह आत्मा ही ब्रह्म है, यानी अयमात्मा ब्रह्म। आध्यात्मिक मार्ग का साधक इन महान सत्यों के विषय में सुनता है, पढ़ता है और अंततः ये उसके अस्तित्व का ही अंग बन जाते हैं। अष्टावक्र संहिता के अनुसार जैसा कोई सोचता है वैसा ही बन जाता है। दूसरा कदम है मनन, अर्थात सत्य का चिंतन। साधक को चाहिए कि वह जो कुछ अपने गुरु से सुनता है या धर्म ग्रंथों में पढ़ता है, उस पर गंभीरता पूर्वक सोच विचार करे तथा आत्मा और ब्रह्म के वास्तविक स्वरूप पर मनन करे। इस अवस्था में उसके मन में असंख्य शंकाएँ उठती हैं। इनका समाधान वह अपने गुरु के साथ विचार विमर्श करके या पुस्तकों के पठन द्वारा कर सकता है। एक बार जब वह बौद्धिक रूप से आश्वस्त हो जाता है कि वह वास्तव में कौन है, तब उसे इस सत्य का अनुभव करने के प्रयास में जुट जाना चाहिए।
फिर इस सत्य का अनुभव प्राप्त करने के लिए साधक को तीसरा कदम उठाना चाहिए और वह है निधिध्यासन, अर्थात निरंतर गूढ़ ध्यान साधना में लग जाना। जब साधक यह अंतिम और अति महत्वपूर्ण कदम उठाता है तथा आत्मा और परमात्मा के एकत्व पर अपना ध्यान केंद्रित करता है, तब शरीर में सीमित उसकी आत्मा उस असीम परमात्मा में समा जाती है। इस अवस्था में मैं का अस्तित्व नहीं रहता। ब्रह्म से अलग जीव का अपना कोई अस्तित्व नहीं है, जैसे नमक की डली समुद्र में जाकर उसी में विलीन हो जाती है। मुंडको उपनिषद के अनुसार न चक्षुषा गृह्यते, नापि वाचा, न अन्यैर्देवैस्तपसा कर्मणा वा। ज्ञान प्रसादेन विशुद्ध सत्वस्ततस्तु तम पश्यते निष्कलम ध्यायमानः। अर्थात उसे ना नेत्रों से, ना वाणी से और ना ही अन्य इंद्रियों द्वारा ग्रहण किया जा सकता है। किसी तप और हठ कर्म से भी वह प्रकट नहीं किया जा सकता। जब मन उच्च ज्ञान प्राप्त करके शांत और निर्मल हो जाता है, तब मनुष्य ध्यान साधना द्वारा उस अद्वैत ब्रह्म का साक्षात्कार कर लेता है। Gyaanyog के अभ्यासी को कर्म कांड करने की आवश्यकता नहीं होती। ना ही उसे कोई मानसिक शारीरिक व्यायाम की जरूरत होती है। स्वामी निर्वेदानंद समझाते हैं, शास्त्रों में प्रकट किए गए ज्ञान के अनुसार आत्मा के सार तत्व पर चिंतन करना और उस पर अपना ध्यान केंद्रित करके अभ्यास करना केवल यही Gyaanyog का सार है। Gyaanyog को कई बार आत्मा की खोज कहा जाता है, अर्थात यह जानना कि हम कौन हैं, क्योंकि यह आत्मा की वास्तविकता को जानने से आरंभ होता है और परमात्मा की प्राप्ति पर समाप्त होता है। Gyaanyog से प्राप्त परम आनंद का वर्णन मृत्यु के देवता यमराज ने नचिकेता को इन सुंदर शब्दों में दिया। नित्यो अनित्या नाम चेतंश चेतना नामे एको बहुनाम यो विदधाति कामान तमात्मस्थम ये अनुपश्यन्ति धीरास्तेषां शान्तिः शाश्वती नेतरेषाम्। अर्थात जो उस एक को अपने हृदय में देखते हैं, केवल उन्हीं ज्ञानी जनों को शांति प्राप्त होती है, दूसरों को नहीं। वह सब चेतन प्राणियों की चेतना है और वह नाशवान जगत में शाश्वत है।